अगर आपकी गाईकी में ठहराव नहीं है तो ये वीडियो खास आपके लिए हमने ऐसे compliments जरूर सुने हैं कि वाह गाईकी में कितना ठहराव है, सुकून है तो ये ठहराव और सुकून हम हमारी गाईकी में भी ला सकते हैं अगर हम कुछ चीजों पर ध्यान दे तो ठहराव का literally मतलब होता है ठहर जाना, कहां ठहर जाना? सुरों पे ठहर जाना, कैसे ठहर जाना? हमारे जो साथ basic स्वर है सारे गामा पाधानी सब पर हमको ठहरना है यानि कि एक-एक स्वर को पकड़ना है और उस पर दो से तीन मिनट ठहर जाना है, कैसे? अपना तानकुरा चल ठहरे रहो, सा, रे को पकड़ो, रे पे ठहर जाओ, रे, दो मिनिट, अब गा को पकड़ो, गा, इस पे ठहर जाओ, गा, अब इस practice में दो बातों का बहुत ध्यान रखना है, नमबर एक, स्वर की stability और स्वर का pointedness, ये practice सुनने में बहुत आसान लगती है, लेकिन ट्रस्ट म ये बहुत मुश्किल है, बहुत सारा patience चाहिए, बट अगर आपने ठीक से किया, तो it's a game changer, try करियेगा